आज हम चर्चा शुरू करने वाले हैं चैप्टर नंबर वन की। सोशल डिफरेंस की बात की हमने, इससे बात आती है क्राफ्ट प्रोडक्ट की। जैसे मोहनजोदारो की बात करें जो काफ़ी बड़े एरिया में फैला हुआ था, यहाँ पर आप देखें क्राफ्ट प्रोडक्शन जो है काफ़ी डिवोटेड क्राफ्ट प्रोडक्शन आपको देखने मिलता है। Beads मेकिंग होती है, जो Beads हैं ये हैं Beads, ध्यान से देखिए ये बनेंगे। शेल कटिंग का काम होगा, जो शेल है शेल को काटेंगे। मेटल वर्किंग होगा, लोहे पे जो भी आकार देने का काम है, सोने का काम है या फिर कॉपर के मिरर बनाने का काम है, ये सारी चीज़ें होंगी। सील बनाने का काम किया जाएगा। और weights जो होते हैं, जैसे आपने देखा होगा एक किलो का बाट, खैर अभी तो बहुत कम हो गया क्योंकि डिजिटल मेजरमेंट के लिए आ गई हैं मशीनें, लेकिन उसके पहले भी आपने देखा होगा वन के जी का इस तरीके से दिखता था, फाइव के जी का इस तरीके से दिखता है, वो सारी चीज़ें आपने देखी होंगी अगर। तो ये जो weights हैं ये बनाने का काम किया जाता था। साथ में जो Beads बनाई जा रही हैं उनमें भी बहुत अलग अलग मटेरियल्स का यूज़ किया जाता था। मान के चलिए मुझे जैस्पर की Beads चाहिए, कोई और कहेगा नहीं मुझे तो क्रिस्टल की चाहिए, तो उस तरीके से बहुत वैरायटी थी, जैस्पर, क्रिस्टल, क्वार्ट्ज, स्टेटाइट, बहुत सारी चीज़ों की Beads बनाई जाती थी। मेटल वर्क की बात करें तो कॉपर, ब्रॉन्ज और गोल्ड जो है उसी टाइम आया था। एक बात याद रखें, आयरन उस समय नहीं आया था। Harappan people didn't know about iron. ये चीज़ ऋग्वैदिक पीरियड में आता है क्योंकि आर्यंस को आयरन के बारे में पता था, हड़प्पन पीपल को आयरन नहीं पता था आयरन के बारे में। तो कॉपर, ब्रॉन्ज, गोल्ड पे काम करने का काम है। साथ में जो शेल है, फिएस है, ये एक तरीके का आप समझते हैं क्ले सब्सटेंस होता है जो गम वगैरह मिला के बनाया जाता है, बाद में हार्ड हो जाता है बहुत, इससे Beads वगैरह बना सकते हैं। साथ में जो टेराकोटा और बर्न bricks वगैरह है, बर्न क्ले है, इसके खिलौने और स्टैचू बनाए जाते थे। ये सारा काम भी मोहनजोदाड़ो में होता था। शेप्स कौन कौन से तरीके के होते थे, ये देखिए, डिस्क का शेप है, सिलेंड्रिकल शेप है, स्फेरिकल, बैरल शेप्ड। बैरल क्या होता है, बैरल शेप समझ लीजिए, बैरल एक तरीके से जो नाल होती है बंदूक की, उसको बैरल कहते हैं। इस तरीके का जो शेप होगा, लंबा सिलेंडर जैसा या फिर सेगमेंटेड, तो इस तरीके के शेप्स के डिज़ाइन और जो पॉटरीज हैं ये सारी यूटेंसिल्स बनाए जाते थे। इसके अलावा डेकोरेशन में पेंटिंग्स वगैरह की जा रही हैं। सुंदरता कैसे बढ़ाएंगे, सुंदरता के साथ उसमें लग्जरियस कैसे बनाएंगे उस चीज़ को, ये सारी चीज़ें की जाती थी मोहनजोदारो में। अलग अलग मटेरियल्स का भी यूज़ किया जा रहा है और depending on the variety, depending on the requirement उसको बनाया जा रहा है। जो मॉडलिंग है ये हो रही है, मॉडलिंग की वजह से क्या होगा, अलग अलग शेप्स दे पा रहे हैं आप चीज़ों को। जैसे जो चीज़ें बनाई जा रही हैं स्टोन्स की, उसमें भी काफ़ी अलग अलग शेप्स देने का प्रयास किया जा रहा है। रेड कलर का एक जैसे कार्नेलियन एक स्टोन होता है, उसमें येलो रॉ मटेरियल मिलाया जाएगा और भी नई नई चीज़ें बनाई जाएंगी। हालांकि इतना हमें गहराई में नहीं जाना है कि चीज़ें में डिज़ाइनें किस तरीके की होती थी या मटेरियल में थोड़ा बहुत आइडिया हमारे पास होना चाहिए, एक जनरल आइडिया की ज़रूरत है यहाँ पे।
अब नागेश्वर और बालाकोट जो हैं ये कोस्ट के पास में देखने को मिलते हैं और यहाँ पे भी आपको देखने मिलेगा जो भी कोर्ट पोर्ट्स के पास में जगह है ना या कोस्टल एरियाज है, वहाँ पर चीज़ों का आदान प्रदान भी होता है और साथ में फैक्ट्रीज भी देखने मिलती है, जिसमें मोहनजोदाड़ो और हड़प्पा तो है। इसके अलावा आप देखें तो जो फिनिश प्रोडक्ट्स हैं ये चन्हूदारो और लोथल से भी आते थे और ये चन्हूदारो और लोथल से आएंगे और मोहनजोदाड़ो और हड़प्पा में बिका करते थे। तो इसीलिए चन्हूदारो और लोथल भी इंपॉर्टेंट है। अब हम बात करें और सेंटर्स ऑफ प्रोडक्शन की मोहनजोदाड़ो और हड़प्पा के अलावा। अब देखिए जो प्रोडक्शन है उसके बारे में आर्कियोलॉजिस्ट स्टडी करने का प्रयास करते हैं। जो रॉ मटेरियल है वो कहाँ से आता था, जैसे जो स्टोन नोड्यूल्स हैं, जो स्टोन पत्थर के टुकड़े आएंगे वो कहाँ से आते हैं, टूल्स हो गया, कॉपर ओर हो गया, इन सारी चीज़ों को जहाँ जहाँ से मिलते हैं वहाँ वहाँ आर्कियोलॉजिस्ट समझ जाते हैं कि हाँ यहाँ पर काम होता होगा, ये क्राफ्ट के सेंटर्स होंगे। जैसे कि मान के चलिए सुनार अगर काम कर रहा है तो थोड़ा बहुत हो सकता है कि गोल्ड फिलिंग्स वहाँ पे मिल जाए, लोहार अगर काम कर रहा है तो आपको आयरन फिलिंग्स वहाँ पे मिल जाएंगी। इस तरीके के एविडेंसेस आर्कियोलॉजिस्ट ढूंढते हैं कि जो भी वेस्ट होगा वो बेस्ट इंडिकेटर बन जाएगा कि यहाँ पर क्राफ्ट वर्क हुआ करते होंगे। इसके लिए अलग-अलग जगह पर वेस्ट को ढूंढा जाता है, जिस टाइप का वेस्ट है उस हिसाब से क्राफ्ट वर्क पता चल जाता है। जैसे कहीं आपको टेराकोटा देखने मिलेगा, मतलब वहाँ पर खिलौने बनते हैं, इससे इंडिकेशंस निकालते हैं जो आपके आर्कियोलॉजिस्ट होते हैं वो। छोटे-छोटे टुकड़े देखेंगे, स्मॉल objects हैं, छोटे टुकड़े हैं, इससे समझेंगे कि यहाँ पर कितना काम होता था, किस स्केल का काम होता था। इसके अलावा आप देखें जैसे कि छोटी जगहों की अगर बात करें तो क्राफ्ट प्रोडक्शन छोटी जगह में भी हो रहा है और बड़ी जगहों में तो मास प्रोडक्शन हो ही रहा है। अगर मैं आपको एग्जाम्पल से समझाने का प्रयास करूं तो आप समझिए मोहनजोदारो और हड़प्पा में फैक्ट्री लगी है, लेकिन छोटी-छोटी कॉटेज इंडस्ट्री जो है वो आसपास के इलाकों में भी आपको देखने मिलेगी। तो ये पता करते हैं आर्कियोलॉजिस्ट, इससे पता लगाने का प्रयास करते हैं। अब होर्ड्स क्या होता है? होर्ड्स ऐसे objects होते हैं जिनको बड़े संभाल के रखा जाता है, और संभाल के कहाँ रखा जाएगा? आपने देखा होगा पिक्चरों में या कार्टून में दिखाया जाता है कि बहुत बड़ा घड़ा है, उसमें बहुत सारा सोना भर के रख दिया है। अब ये जो है इसको होर्ड कहेंगे। आपने किसी चीज़ को होर्ड कर लिया जिसको संभाल के आप गाड़ देंगे कहीं, तो ये जो होर्डिंग है, ये कंटेनर में आपने बहुत सारा सामान रख लिया, इसको होर्ड कहेंगे। Objects जो आप उसके अंदर स्टोर करना है उसको। अब आप किस चीज़ को स्टोर करके रखते हैं? चॉकलेट तो आप स्टोर करके रखते नहीं है, गेहूं तो आप स्टोर करके ज़मीन में नहीं गड़ा देंगे। आप हमेशा प्रेशियस चीज़ों के साथ ऐसा करते हैं, चाहे वो ज्वेलरी हो या फिर मेटल objects हो, इन सारी चीज़ों को आप रखेंगे होर्ड्स के, होर्ड्स एज अ होर्ड आप इन सारी चीज़ों को रखेंगे। अगर किसी केस में जो ओरिजिनल ओनर है वो उसको रिट्रीव नहीं कर पाएगा तो क्या होगा? वो उस तरीके से गड़े रहेंगे और बाद में आर्कियोलॉजिस्ट जब एक्सकेवेट करते हैं तो उनको ये चीज़ मिल जाती है और आर्कियोलॉजिस्ट उस होर्ड से अजम्पशंस निकालते हैं, पता लगाते हैं ये कितना पुराना सिक्का है या फिर ये चीज़ जो है ये किसने गड़ाई होगी, ये किसको संबंधित होगी, ये तमाम चीज़ें।
इससे हमने क्राफ्ट के बारे में तो समझा, अब हमें पता करना है ये क्राफ्ट के लिए जो रॉ मटेरियल है वो कहाँ से आया करता था, किन किन जगहों से रॉ मटेरियल को उठाया जाता था। तो इसके लिए हमें ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम समझने की ज़रूरत है। ट्रांसपोर्टेशन समझने के लिए ज़रूरत है क्या वहाँ पर व्हील की जानकारी थी, तो लगता है कि हाँ व्हील की जानकारी थी, क्योंकि खिलौने में इस तरीके की गाड़ी देखी गई है, बैलगाड़ी देखी गई है। अगर बुलक कार्ट थी इसका मतलब यह है कि इनको ट्रांसपोर्टेशन की बुलक कार्ट की जानकारी थी। और लैंड रूट पे एक जगह से दूसरी जगह लोगों को और सामान को लाया ले जाया जाता होगा। साथ में शिप्स और बोट्स भी देखने को मिलते हैं। जो सील पे, जो सील होती है उसके ऊपर शिप और बोट की डिज़ाइन देखने को मिलती है। सी रूट्स वगैरह के बारे में पता चलता है। जो सिंधु नदी है और उसकी जो ट्रिब्यूटरीज हैं उन पे जो रूट्स हैं उनके बारे में देखने मिलता है। साथ में कोस्टल रूट्स के बारे में भी पता चलता है। तो इससे हमें समझ में आया कि लैंड और वाटर, वाटर में जिसमें आ सकता है आपका सी रूट भी और रिवर रूट भी, यहाँ पर गुड्स और पीपल का ट्रांसपोर्टेशन हुआ करता था। यहाँ पर देखिए harappan civilisation और वेस्ट एशिया की बात करी जा रही है, ये लैंड और सी रूट्स को दिखाया जा रहा है, किस तरीके से व्यापार हुआ करता था। इस गैप को, इस पूरे मैप को आप ऑब्जर्व कर सकते हैं। यहाँ पर आप देखें मेलुआ हो गया, लोथल है, हड़प्पा हो गया। यहाँ से जो आपकी रिवर रूट्स हैं फिर आके वो सी रूट में मिल जाती हैं। सुत गेंडोर है यहाँ पर, शहर सोख्त है, तुरान, अल्तिनदीप, कैस्पियन सी, ये सारे इलाकों को आप देखिए किस तरीके से व्यापार चलता होगा, ये इस मैप से आपको समझ में आ रहा है। इसके आगे हम बात करें कि ट्रांसपोर्टेशन तो समझ गए, अब क्या स्ट्रैटेजीज होती होंगी कि आपको रॉ मटेरियल अगर ऑब्टेन करना है तो क्या स्ट्रैटेजी होनी चाहिए उसकी। जैसे जो हड़प्पन है वो रॉ मटेरियल्स को प्रोक्योर करने के लिए रिलेशंस को एस्टैब्लिश करेंगे, अलग-अलग जगह पर जाएंगे, ट्रैवल करेंगे, फ्रेंडली रिलेशंस। मान के चलिए आज ही है इंडिया और अमेरिका, अमेरिका से इंडिया को कोई चीज़ चाहिए तो यहाँ से इंडिया से अमेरिका मिनिस्टर्स जाएंगे, मिनिस्टीरियल मीटिंग होगी, बातचीत होगी। यहाँ से हम भी हम कहेंगे कि हाँ आप हमसे सर्विस ले लीजिए, आप हमें गुड्स दे दीजिए, आप हमें सेकेंडरी प्रोडक्ट्स देंगे, हम आपको टर्शियरी प्रोडक्ट्स देंगे। इस तरीके की बातचीत करी जाती है। वहाँ पर भी ऐसा ही हुआ करता था। जैसे आप देखें नागेश्वर और बालाकोट में शेल्स वहाँ से आते थे, सोतुगई में लपेस लजूली, जो साथ में आप देखें जो लोथल है उसमें कार्निलियन, स्टेटाइट मेटल जो है वो राजस्थान और गुजरात से आ रहे हैं। ऐसे अलग-अलग जगहों से चीज़ें आया करती थी, फिर उन पर काम किया जाता था। जैसे जो खेतरी रीजन है राजस्थान का, वहाँ से कॉपर आता था, और जो साउथ इंडिया का रीजन है वहाँ से गोल्ड आता था। तो ऐसे अलग-अलग जगहों से रॉ मटेरियल को इकट्ठा करा जाता था और उनको इंपॉर्टेंट क्राफ्ट सेंटर्स के में ले जाकर फिर काम चालू किया जाता था। खेतरी एरिया मैंने आपको बताया कॉपर के लिए। उसके अलावा आप देखें जो ज्ञानेश्वर जोधपुर culture है ये सप्लाई करता था कॉपर, जो कॉपर है वो सप्लाई किया जा रहा है कहाँ से, ये सारी चीज़ें यहाँ पर बताई।
खैर, इतना ही हमें समझना है कि कॉपर जो है वो क्षेत्रीय एरिया जो है राजस्थान का वहाँ से आता था। मैप में आप फिर से देखिए, हड़प्पा, ज्ञानेश्वर जोधपुर culture, अलवर culture और उसके बाद कैथावर एंड मालवा culture और जोरवे culture. ये थोड़ी सी जानकारी होना सही है, ज़्यादा जानकारी की उतनी ज़रूरत नहीं। तो जो मैंने आपको बताया गणेश्वर जोधपुर culture है, यहाँ से आपको कॉपर objects देखने को मिलते हैं, यहाँ से कॉपर objects पहुँचते थे और फिर उनके ऊपर काम हुआ करता था इंपॉर्टेंट साइट्स पे। तो यहाँ से गणेश्वर जोधपुर culture से यहाँ से पहुँचेंगे रॉ मटेरियल के फॉर्म में कॉपर और फिर यहाँ पर काम होगा उस पर। अब हम बात करें क्या स्ट्रैटेजीज हैं, बहुत दूर दूर के जो देश हैं वहाँ से माल को कैसे बुलाया जाता है, इसके बारे में हम देखें। तो आप देखिए रिसेंटली आर्कियोलॉजिस्ट ने नई नई चीज़ें बताई हैं, जिसमें से एक इंपॉर्टेंट बात ये बताते हैं कि जो कॉपर है वो ओमान से भी आता था। इसके अलावा आप देखिए केमिकल एनालिसिस किया जाता है और पता लगता है कि जो ओमानी कॉपर है और हड़प्पन कॉपर है, इसके आर्टिफैक्ट जो है इसमें निकल भी पाया गया है। अब ये निकल कहाँ से आता होगा इसके बारे में समझने की ज़रूरत है। तो इस तरीके से अलग अलग जगहों से पता चला है कि सिर्फ इंडिया से ही कॉपर नहीं, हम बाहर से भी कॉपर लेते थे, हमारा जो व्यापार है वो बाहर से भी होता था। इसके अलावा ब्लैक क्ले के जो पॉट्स हैं या ब्लैक क्ले की थिक लेयर्स देखने मिली है जो ओमानी साइट्स हैं वहाँ पर, और उससे भी कहीं ना कहीं हम ये पता लगा सकते हैं जो हड़प्पन जार्स हैं वो ओमान तक गए, मतलब ओमान और हड़प्पा में भी व्यापार हुआ करता था। ये चीज़ यहाँ पर सिग्निफाई करने की कोशिश कर रहे हैं। ये हड़प्पन जार जो है ये ओमान में पाया गया। तो अगर हम ओमान से कोई चीज़ खरीद रहे हैं या फिर हम ओमान को कोई चीज़ बेच रहे हैं तो कहीं ना कहीं आदान प्रदान हो रहा है, बिजनेस डील हो रही है। अब जो डील की बात करें तो यहाँ पर आपको समझ में आ रहा है कि जो वेसल्स हैं शायद ये एक्सचेंज में, कॉपर के एक्सचेंज में इन वेसल्स को भेजा गया होगा, ये आर्कियोलॉजिस्ट हमें बता रहे हैं। साथ में आप देखें जो मेसोपोटामियन टेक्स्ट हैं जो थर्ड मिलेनियम बीसी की है, इसमें बताया जा रहा है जो मगन है ओमान का इलाका, वहां से कॉपर आ रहा है। मेसोपोटामिया में मगन जो ओमान है वहां से कॉपर आ रहा है। साथ में ये कहते हैं मेसोपोटामिया जो है उसमें निकल के ट्रेसेस भी पाए गए हैं, जो साइट है कॉपर की वहां पर निकल ट्रेसेस भी पाए गए हैं। हमें बस थोड़ी बहुत जानकारियां चाहिए, इतनी गहराई में नहीं जाना है कि आप हिस्टोरियन बन जाओ, बेटर है कि आप कलेक्टर बने, आईएएस बने। तो थोड़ी बहुत जानकारी आप इकट्ठी करती जाए कि कॉपर जो है वो सिर्फ राजस्थान से नहीं आता था, ओमान से भी आता था, और वो ओमान मेसोपोटामिया को भी बेचा करता था या भेजा करता था कॉपर। अब बात करें जो मेसोपोटामियन टेक्स्ट है उसमें यह भी बताया जाता है कि दिलमन जो बहरीन का एरिया है, मगन ओमान और मेलुहा जो हड़प्पन रीजन है, इन सबसे व्यापार हुआ करता था, अलग अलग प्रोडक्ट्स आते थे। जैसे मेलुहा जो है वहाँ से carnelian, lapis lazuli, copper, gold और लकड़ी के अलग अलग सामानों को इंपोर्ट किया जाता था। फिर से देखें सीधे हाथ पे ये जो सील है इसमें बोट बनी हुई है, इससे ही पता चलता है कि यहाँ पर रिवर थी, रिवर में ट्रांसपोर्टेशन होता था और सी में ट्रांसपोर्टेशन हुआ करता था। ये देखिए आपको यहाँ पर बोट देखने मिल रही है।
अब हम करें मेसोपोटामिया की बात, तो मेसोपोटामिया में एक मिथ है। यहाँ पर कहा जाता है, एक कहानी जैसी आप कह लीजिए या फिर एक शब्द है कि आपकी जो बर्ड है, जो आपकी पक्षी है, वो हाजा बर्ड, हाजा बर्ड जिसको यहाँ पर बताया जाता है कि पीकॉक को हाजा बर्ड कहा जाता है, तो इंडिया की बात करने का प्रयास कर रहे हैं। Mate call be heard in royal palaces, तो ऐसे दुआएं देते हैं, उस तरीके का किसी चीज़ को इंटरप्रेट करने का प्रयास किया है आर्कियोलॉजिस्ट ने कि जो हाजा बर्ड है वो पीकॉक की बात करते हैं, ये मेसोपोटामिया के जो लोग हैं वो। साथ में मेसोपोटामिया के लोग मेलुहा के बारे में चर्चा करते हैं, जो हड़प्पन रीजन है उसके बारे में चर्चा करते हैं और कहते हैं ये नाविकों का या फिर जो जहाजी सी फेरर जो है, जो सी में जाते हैं, उनका देश या फिर उनकी ज़मीन कहा जाता है। मेसोपोटामिया सी फेरर के तौर पे जानते थे मेलुहा के एरिया को। इसके साथ में आप देखें seals भी पाई गई हैं जिनमें बोट और शिप हैं। यहाँ पर मैंने आपको सील दिखाई भी है। इस तरीके की सील मेसोपोटामिया में पाई गई है जो मेलुहा से मिली है। अब आते हैं हम सील, स्क्रिप्ट एंड weights के ऊपर। तो यहाँ पर आप देखिए जो सील है वो सीलिंग के काम आती थी। अब सीलिंग के काम कैसे, तो इसके लिए बड़ा शानदार एग्जाम्पल लीजिए। कभी भी आप देखें तो जो मालगाड़ी होती है ना, मालगाड़ी में एक बड़ा सा दरवाज़ा होता है। मालगाड़ी के उस दरवाजे को आदमी खोलता है, जो भी इंचार्ज होता है, उसके अंदर माल को रखने के बाद इस दरवाजे को बंद करके एक तार लगा के एक सील लगा दी जाती है और जब वो डेस्टिनेशन पर पहुंच जाएगा तो इस तार को काट के इस सील को अलग कर दिया जाता है। इससे ये समझ में आता है कि अंदर का जो भी सामान है वो इंटैक्ट है। ऐसे ही जब भी आप किसी को एनवेलप भेजते हैं तो आप एनवेलप पे स्टेपल कर देते हैं या उसके जो एनवेलप का मुंह होता है उसके ऊपर आप टेप लगा देते हैं। टेप लगाने से सामने वाला जब उस टेप को फाड़ता है तो उसको समझ में आता है कि हाँ, अंदर का जो सामान है वो इंटैक्ट है। थोड़ा सा पुराने ज़माने में चलें तो पहले जब टेप नहीं हुआ करती थी, स्टेपलर नहीं हुआ करता था, तो ये एनवेलप के ऊपर वैक्स को गर्म करके यहाँ पर गोले जैसा चिपका दिया करते थे। आपने वेब सीरीज़ वगैरह में ये चीज़ देखा होगा, कोई भी पुरानी वेब सीरीज़ में, तो ये जो पुरानी वेब सीरीज़ में दिखाते हैं वैक्स चिपकाने का काम, ये काम है सील करने का। अब जो ये सील कर दिया है इससे क्या होगा, लॉन्ग डिस्टेंस में पहली चीज़ तो ये आपको समझ में आएगा कि ये जो सामान है ये बीच पर कहीं नहीं खोला गया है। इसकी गुड क्वालिटी के बारे में आपको पता चलता है, कहीं पर भी इसके साथ खिलवाड़ नहीं किया गया है, ये सारी चीज़ें आपको पता चलती है। और इसको लगाने का तरीका भी आसान है, आप गर्म करके किसी भी चीज़ पर रखेंगे तो उस पर निशान आ जाएगा। तो ये भी सील का काम है। इसके अलावा मैंने आपको बताया था आईडी कार्ड के तौर पे भी इसको यूज़ किया जाता है। ये हो गए आपके सील के काम। अब सील पे मोटिव्स जो है वो अलग-अलग बनाए जाते थे। कहीं आपको बोट देखने मिलेगी, कहीं आपको प्रोटो शिवा जो पशुपतिनाथ है वो देखने मिलते हैं, कहीं आपको यूनिकॉर्न देखने मिलेगा, कहीं बुल, एलिफेंट, इस तरीके से अलग-अलग आपको मोटिव्स देखने मिलते हैं। ये जो सील है ये रोपर में पाई गई थी और इसमें देखिए आप बुल बना हुआ है।
अब हम आते हैं स्क्रिप्ट के ऊपर। स्क्रिप्ट की बात करें तो जो हड़प्पन स्क्रिप्ट है इसको अभी भी डिसिफर नहीं किया गया है। ये लाइन जो राइटिंग है इसमें आप देखेंगे इसको डिसिफर नहीं किया गया, इसके बहुत सारे शब्द हैं या फिर अलग-अलग साइंस हैं। लगभग 375 से 40 साइन है। हमें बस इतना जानना है कि इसको डिसिफर नहीं किया गया है। इसके अलावा ये भी हमें थोड़ा सा पता होना चाहिए इसको लिखा कैसे जाता है। इसको लिखा जाएगा आपका राइट से, ठीक है, तो इसको राइट से लेफ्ट की तरफ लिखा जाएगा। हम जनरली लेफ्ट टू राइट लिखते हैं, इसको लिखा जाता है राइट से लेफ्ट की तरफ। इतना आपको याद रखना है। इससे अलावा हड़प्पन स्क्रिप्ट के बारे में ज़्यादा जानकारी की ज़रूरत हमें नहीं है। अब इसके अलावा ये भी देखा जाता है कि जो अलग-अलग objects हैं उन पे भी आपको राइटिंग देखने मिलेगी। जैसे seals है उन पे राइटिंग है, कॉपर के जो टूल्स हैं, जो रिम है जार के, जार जो होता है, जार में अभी मैंने आपको जैसे दिखा तो जो जार का रिम होता है उसके ऊपर भी आपको लिखावट मिलेगी। कॉपर है, टेराकोटा के टैबलेट्स पे है, ज्वेलरी पे, हड्डियों पर भी लिखावट आपको मिलेगी और इस तरीके से एंशिएंट साइन बोर्ड्स पे भी आपको चीज़ें लिखी मिलेंगी। पर परेशानी बस ये है कि हम इसको क्रैक नहीं कर पाए हैं, इसलिए हम इसको पढ़ नहीं पाते हैं। इसके अलावा कपड़े वगैरह पे भी आपको लिखावट मिलती है, लेकिन उसको भी समझना कठिन हो जाता है, कपड़े या एनिमल स्किन के। पहली बात तो वो कपड़े जो हैं वो डिग्रेड हो जाते हैं, दूसरी बात जो स्क्रिप्ट है उसको हम क्रैक नहीं कर पाए। बात करें वेट्स की, तो वेट्स जो हैं वो यूनिफॉर्मली फॉलो करे जाते थे। छोटे और बड़े दोनों प्रकार के वेट्स हुआ करते थे, डिपेंडिंग ऑन कि आपको किस चीज़ को तोलना है। जैसे अनाज है, अनाज तोलने के लिए आप बड़े वेट्स को यूज़ करेंगे, और अगर हल्के छोटे वेट्स जो है वो आप स्टोन्स जो प्रेशियस मेटल्स हैं या प्रेशियस स्टोन है उनके लिए यूज़ किया करते थे। तो जैसे लोअर डिनोमिनेशन है वेट की, वो 1 2 4 6 16 32 इस तरीके से चलती थी, और जो हायर डिनोमिनेशन है उसमें डेसिमल सिस्टम चलता था। तो ये दोनों चीज़ें आपको पता होनी चाहिए कि लोअर सिस्टम कहाँ यूज़ करेंगे, ज्वेलरीज में यूज़ करेंगे, और इसमें सिस्टम चलेगा 1 2 4 8 इस तरीके से, और बड़े में आप यूज़ करते हैं डेसिमल सिस्टम, जैसे फूड ग्रेन्स वगैरह को आपको तोलना हो तब। इसके साथ में मेटल स्केल पैन ये यूज़ किया जाता था। अब ये मेटल स्केल पैन क्या है ये समझ लीजिए। हालांकि ये चीज़ आपको पता होगी, ये इस तरीके का कटोरा है एक तरफ, और इस तरीके से ही एक और कटोरा यहाँ पे लगा है। यहाँ पर वेट को रख दिया और यहाँ पर उस सामान को रख दिया, और यहाँ पर एक कांटा होता है, वो कांटा जब बीच में आ जाए मतलब इक्वल हो गया है। तो इस तरीके का यूज़ किया जाता था। साथ में कपड़े वगैरह नापने का भी काम और दूसरे मटेरियल को नापने के लिए भी अलग-अलग यूनिट्स का यूज़ किया जाता था। अब इसके बाद हम बात करें कि ये जो harappan civilisation है इसको रूल कौन करता था, या फिर इसको हम कहें तो क्या इसका कोई रूलर था, क्या उसका कोई किंग था, इस चीज़ के बारे में जानकारी आर्कियोलॉजिस्ट प्राप्त करने का प्रयास करते हैं।
देखिए, सही मायने में तो ये जो पूरा चैप्टर है इसमें आर्कियोलॉजिस्ट जो है उनके सामने एक सवाल आता है, फिर उसका वो जवाब देने का प्रयास करते हैं और ऐसे पूरी कहानी चलती है। मज़ेदार बात यह है, आर्कियोलॉजिस्ट ये कहते हैं कि जिस तरीके की यूनिफॉर्मिटी हमें देखने मिलती है, चाहे weights की बात करें हम, या फिर हम सील की बात करें, या फिर हम पॉटरीज की बात करें, तो इतने बड़े इलाके में, इतने बड़े ज्योग्राफिकल यूनिट में हमें जो यूनिफॉर्मिटी देखने मिल रही है, जो Bricks हैं, Bricks की डिज़ाइन में हमें यूनिफॉर्मिटी देखने मिल रही है, वो तभी हो सकती है जब एक स्ट्रॉन्ग सेंट्रल पावर हो। इसी वजह से ये कहते हैं कि कहीं ना कहीं यहाँ पर कोई किंग होना चाहिए, और अगर किंग होना चाहिए तो उसके बारे में बात होनी चाहिए, किंग की चर्चा होनी चाहिए। आप देखिए इतनी दूर दूर तक व्यापार किया जा रहा है और कहीं ना कहीं यहाँ से ये समझ में आना चाहिए कोई ना कोई रेगुलेटिंग अथॉरिटी तो होगी, कोई ना कोई रूलिंग अथॉरिटी होगी। साथ में आर्कियोलॉजिस्ट एक मूर्ति मिलती है उनको जो मोहनजोदारो में मिलती है प्रीस्ट किंग की, और इसको ही ये मान लेते हैं कि हो सकता है यही राजा हो, क्योंकि मोहनजोदारो से ही जो प्रीस्ट किंग की मूर्ति मिली उससे ही मिलती जुलती कहानी मेसोपोटामियन हिस्ट्री में भी है प्रीस्ट किंग सिस्टम की, जिसमें प्रीस्ट जो है वही किंग होता है, और जब प्रीस्ट किंग होता है तो वही कॉन्सेप्ट जो है वो आ जाता है आपका मोहनजोदारो में, जो आर्कियोलॉजिस्ट लगाते हैं कि हो सकता है कि मोहनजोदारो भी एक प्रीस्ट किंग के द्वारा ही गवर्न किया जाता था। याद करिए मैंने कहा था जो मेल हैं वो भी ज्वेलरी पहना करते थे। यहाँ देखिए आमलेट जो है ये एक मेल पहने है, साथ में ये देखिए हेड गियर जो सर पे पहने हैं ये भी पहना गया है। ये दोनों चीज़ें पहनते थे, मतलब जो मेल है वो भी ज्वेलरी पहना करते थे। इसके साथ में आप देखें यहाँ पर फ्लावर बने हैं इनकी शॉल पे, इसका अर्थ ये है कि ये काफ़ी ज़्यादा फैशन सेंसिटिव भी थे, इनको पता था हाउ टू डॉन थिंग्स, कैसे चीज़ों को पहनना है, कैसे फैशन करना है। इसके अलावा इनकी दाढ़ी भी काफ़ी सेट है, मतलब ये काफ़ी ज़्यादा अपने लुक्स को भी लेके काफ़ी ध्यान देते थे कि आपको कैसे लुक्स रखने हैं, कैसे आपको दिखना है। ये भी एक इंपॉर्टेंट चीज़ है जो हमें नोट करनी चाहिए कि जो लाइफस्टाइल थी हड़प्पन्स की वो कैसी थी। कुछ ऐसे आर्कियोलॉजिकल आर्कियोलॉजिस्ट हैं जो अपनी ओपिनियन रखते हैं कि जो हड़प्पा है इसमें कोई रूलर नहीं था, कहते हैं कि यहाँ पर डेमोक्रेसी थी, और कुछ लोग जो हैं वो कहते हैं कि जो व्यापारी हैं बहुत सारे वो मिलकर रूल किया करते थे। कुछ ऐसा भी मानते हैं कि जो मोहनजोदारो उसका अलग रूलर था और जो हड़प्पा था उसका अलग रूलर था। तो अलग-अलग चीज़ें हैं, लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये सब जो दिमाग में आ रहा है कि रूलर्स होंगे वो इसीलिए आता है क्योंकि काफ़ी ज़्यादा आर्टिफैक्ट्स में और Bricks इन सब जगहों पर स्टैंडर्डाइजेशन बहुत था। वो जब भी हो पाता है जब एक वेल एस्टैब्लिश्ड सेटलमेंट हो और जो रिसोर्सेज हैं वो प्रॉपरली डिवाइडेड हो। इसीलिए आर्कियोलॉजिस्ट सिंगल स्टेट या सिंगल रूलर की बात करते हैं।
अब इससे बात आ जाती है कि इतना सब बढ़िया हो रहा था, बड़े-बड़ी बिल्डिंगें बन रही हैं, बड़े स्विमिंग पूल जैसा ग्रेट बात है, अच्छा खासा सील वेट एंड मेजर्स का काम है, दूर दूर तक व्यापार है, इंपोर्ट एक्सपोर्ट चल रहा है। उसके बाद सिविलाइजेशन ख़त्म कैसे हो जाती है, इसके बारे में भी बात करी जाती है। जो harappan civilization है 1800 बीसी के आसपास धीरे-धीरे इसको लोग छोड़ने लगे, अबेंडन करने लगे। जो पॉपुलेशन है वो नई सेटलमेंट्स की तरफ बढ़ती है। गुजरात, हरियाणा और वेस्टर्न उत्तर प्रदेश के इलाकों में सेटलमेंट आ जाती है, सेटलमेंट शिफ्ट होती है। इसके साथ में आप देखें जो डिस्टिंक्टिव आर्टिक-, आर्टिफैक्ट्स हैं सिविलाइजेशन के, जैसे weights हैं, सील हैं, स्पेशल Beads हैं, या फिर लॉन्ग डिस्टेंस ट्रेड है, क्राफ्ट सिविलाइजेशंस हैं, स्पेशलाइजेशंस है, सॉरी, ये सारी चीज़ें जो हैं ये गायब होने लगती हैं 1800 के बाद। जो 1800 है उसके बाद आपको डिटेरिएशन देखने मिलता है harappan civilization में। अब जो हाउसिंग कंस्ट्रक्शन की गजब की टेक्निक हुआ करती थी, मैंने आपको बताया मोहनजोदारो में ड्रेनेज का भी प्रॉपर सिस्टम है, वो सारी चीज़ें धीरे-धीरे ख़त्म होने लगी, डिटेरिएट होने लगी, उनका स्टैंडर्ड जो है वो गिरने लगा। बड़े-बड़े जो पब्लिक स्ट्रक्चर्स बना करते थे वो भी अब दिखना बंद हो गए, उनका प्रोडक्शन भी बंद हो गया। और ओवरऑल आप देखें जो आर्टिफैक्ट थे और जो सेटलमेंट्स थी उनमें आपको रूरल वे ऑफ लाइफ देखने मिलेगा। गांव का culture चालू हो गया और उसी को आप वैदिक culture कहते हैं, जिसमें सोसाइटी जो है वो रूरल हो गई। मतलब एक तरीके से आप देखिए, आप 10th क्लास पास करते हैं और वापस आप फर्स्ट क्लास में एडमिशन ले लेते हैं, ऐसा सिनेरियो आ गया। अब जब सिनेरियो आएगा आर्कियोलॉजिस्ट के सामने तो वो सवालों का जवाब देने का प्रयास करेंगे, वो अपनी थ्योरीज प्रेजेंट करते हैं। कुछ कहते हैं क्लाइमेटिक चेंज की वजह से, कुछ कहते हैं डिफोरेस्टेशन की वजह से, कुछ कहते हैं कि एक्सेसिव फ्लड, बहुत ज़्यादा बाढ़ आने लगी थी उसकी वजह से, कोई कहता है जो रिवर है वो सूख गई या फिर उसने अपना जो कोर्स है उसको शिफ्ट कर दिया, कोई कहते हैं कि जो लैंडस्केप है उसका ओवर यूज़ कर दिया गया था। तो इस तरीके से बहुत सारे अपने अपने हिसाब से थ्योरीज दी जाती हैं कि क्या कॉज हो सकता है इस सिविलाइजेशन का ख़त्म होने का, और ये सारे रीजंस ढूंढने का प्रयास किया जाता है और सब रीजंस को इकट्ठा करके समझते हैं आर्कियोलॉजिस्ट कि आखिर क्या बात हो सकती है, इतनी बड़ी सोसाइटी कैसे गायब हुई। तो यहाँ तक की कहानी आप समझ गए। अब सवाल ये आता है कि जो आर्कियोलॉजिस्ट है इनने कैसे harappan civilization को डिस्कवर किया। तो यहाँ पर है कनिंघम्स कंफ्यूजन। कनिंघम को एक सील मिलती है, इनको फादर ऑफ इंडियन आर्कियोलॉजी कहा जाता है, इनको एक सील मिलती है, लेकिन ये समझ नहीं पाते ये सील काय की है, किस चीज़ की है। ये काफ़ी स्टडी करते हैं इस चीज़ के ऊपर। आप देखेंगे जो चाइनीज, चाइनीज बुद्धिस्ट पिलग्रिम्स है, चाहे फाइन की बात करें और भी बहुत सारे लोग थे, उन सब की अगर हम बात देखें, यून संग है, फाइन है, तो इन सब ने जो भी अपने अकाउंट्स लिखे थे, पिलग्रिमेज अकाउंट्स लिखे थे, उनके बारे में स्टडी करते हैं, उनको समझते हैं। ये जो चाइनीज़ आए थे फोर्थ से सेवन सेंचुरी के बीच में, उनकी जो भी चीज़ें उनको पढ़ते हैं। ये देखिए कनिंघम को एक स्केच बनाते हैं, कनिंघम एक सील का जो हड़प्पा में मिलती है।
उस सील का ये स्केच है। तो ये देखिए फोर्थ से सेवन्थ सेंचुरी के बीच में जो चाइनीज बुद्धिस्ट पिलग्रिम्स हैं, ये स्टडी करते हैं अकाउंट्स को, इनके अकाउंट्स को स्टडी करते हैं कनिंघम। हड़प्पन आर्टिफैक्ट जो है वो मिलते हैं नाइनटीन सेंचुरी में। ये पहुंचते हैं कनिंघम तक और धीरे धीरे ये रियलाइज करने का प्रयास करते हैं, लेकिन उनको समझ में नहीं आता ये कितने पुराने होंगे। जब सील दी जाती है कनिंघम को एक इंग्लिशमैन के द्वारा, तो ये बहुत प्रयास करते हैं पता लगाए, लेकिन इनको नहीं समझ में आ पाता कि इसका रियल ओरिजिन क्या है, इसका टाइम फ्रेम क्या है। ये सोचते हैं ये सिक्स सेंचुरी से फोर्थ सेंचुरी के बीच की बात है। और सबसे गजब की चीज़ ये है कि आपको लगेगा कि इनको समझ में नहीं आ रहा था वो harappan civilization की सील है, पर आप अगर देखें, मैं आपसे इतनी पुरानी बात कर रहा हूँ 1875 की, उस समय based on the technology and based on the analysis बहुत ही नॉर्मल चीज़ है। इट शुडंट बी सरप्राइजिंग कि उनको समझ में नहीं आया कि ये harappan civilization की बात है। अक्सर ऐसा होता है कि जब आप टाइम से आगे निकल जाते हैं तब आपको लगता है कि जो हमारे एंसेस्टर्स हैं उन्होंने बहुत बड़ी बड़ी गलतियां की हैं, लेकिन जब आप उनके टाइम में उनके गिवन रिसोर्सेज के हिसाब से एनालाइज करते हैं तब आपको समझ में आता है कि सही का था वो उनका स्टेप या गलत था। तो कभी भी डिसीजन मेकिंग में हम जब भी अपने एंसेस्टर्स की बात करते हैं, फोर फादर्स की बात करते हैं, तो हमें कोशिश करना चाहिए कि हम उनकी सोशियो इकोनॉमिक कंडीशंस के हिसाब से उनको जज करें। यहाँ से बात आते हैं दूसरे इंपॉर्टेंट पर्सन के ऊपर, जॉन मार्शल के ऊपर। जॉन मार्शल जो है वो डायरेक्टर जनरल बनते हैं आर्कियोलॉजिकल सोसाइटी ऑफ इंडिया के, और ये इंडियन आर्कियोलॉजी में बहुत ही महत्वपूर्ण चेंज लेकर आते हैं। ये काफ़ी प्रोफेशनल तरीके से करते हैं क्योंकि प्रोफेशनल आर्कियोलॉजिस्ट थे, इन्होंने ग्रीस और क्रीट में काम कर लिया था और उस एक्सपीरियंस को इंडिया में यूज़ करते हैं। ये अलग-अलग तरीके की चीज़ें, छोटे-छोटे रोज़मर्रा की चीज़ों पर भी ध्यान देते हैं और उसको भी काफ़ी इंटरेस्ट से लेते हैं। मार्शल ने एक्सकेवेशन जब किया तो उनने रेगुलर हॉरिजॉन्टल यूनिट्स को मेजर करते गए और यहाँ पर जो स्ट्रैटिफिकेशन होता है, स्ट्रैटिग्राफी होती है, इसको मिस कर दिया। स्ट्रैटिग्राफी क्या है? जो लेयर बाय लेयर, देखिए एक सिविलाइजेशन बनेगी, उसके बाद दूसरी सिविलाइजेशन इसके ऊपर बसेगी, फिर एक और बसेगी, फिर एक और बसेगी, तो सबसे नई सिविलाइजेशन की जो लेयर है वो सबसे ऊपर वाली होगी और सबसे पुरानी सिविलाइजेशन की लेयर सबसे नीचे वाली। लेकिन अगर मैं इस तरीके से इसको अगर एक्सकेवेट करूं तो मुझे पता ही नहीं चलेगा कि ये वाली सिविलाइजेशन का क्या आर्टिफैक्ट है या क्या टूल्स हैं, क्या इंस्ट्रूमेंट्स हैं और इस वाली के क्या इंस्ट्रूमेंट्स हैं। सबसे बड़ी गलती इनसे ये हो गई। इंपॉर्टेंट ये है आपको कुछ लोगों के नाम याद रखना और उनसे गलती क्या हुई, थोड़ी बहुत जानकारी स्ट्रैटिफिकेशन के बारे में। फिर आए आर ई एम व्हीलर की प्रॉब्लम समझें आप। तो ये जो है ये 1944 में बनते हैं डायरेक्टर जनरल ए एस आई के, और ये प्रॉब्लम्स को रेक्टिफाई करते हैं। ये पहले फौज में भी रहे थे।
तो ये अपना मिलिट्री प्रिसिशन यूज़ करेंगे और फिर उसके बाद ये स्ट्रैट जो एक अलग अलग लेयर्स होती हैं उनमें स्टडी करने का प्रयास करेंगे और ये काफ़ी चीज़ें इकट्ठी करेंगे। फिर आते हैं आपके डी आर साहनी, बड़े मुस्कुरा रहे हैं। एक पहले आप कह सकते हैं कि जो फोर रनर्स हैं इंडियन आर्कियोलॉजी में, इन्होंने लेयर्स को काफ़ी ध्यान से डिफाइन करा, काफ़ी अच्छे से स्टडी किया और अलग अलग लेयर्स को ये अंडरस्टैंड करते हैं और उनका सिग्निफिकेंस हाईलाइट करते हैं। फिर आप देखिए आर डी बनर्जी आते हैं। आर डी बनर्जी भी seals जो होती हैं मोहनजोदारो की, ये और भी जगहों पर इनको मिलती हैं और फिर आर्कियोलॉजिकल culture जो होता है उसको पूरा समझने का प्रयास करते हैं। ये 1924 की बात है। जॉन मार्शल जो है डायरेक्टर जनरल, वो फिर अनाउंस करते हैं फाइनली कि एक नई सिविलाइजेशन ढूंढी गई है जिसको वो नाम देते हैं indus valley civilization. तो 1924 में मार्शल इस चीज़ को अनाउंस करते हैं पूरी दुनिया को। साथ में एस एन रॉय जो हैं वो लिखते हैं इंडियन आर्कोलॉजी, और उसके बारे में जब वो the story of Indian archaeology लिखते हैं तो उसमें वो एक लाइन लिखते हैं कि Marshall left India 3000 years older than he had found her. मतलब मार्शल को इंडिया जब मिला था तो वो जब उसको छोड़ के गए तो वो 3000 साल पुराना हो गया था, क्योंकि उन्होंने पीछे की जो इतिहास है उसको ढूंढ निकाला था और उसको पूरी दुनिया को बता दिया था कि इंडिया का ये इतिहास है, ये जो indus valley civilization है ये है। ये सारी चीज़ें करते हैं। तो ये एस एन रॉय हो गए। एस एन रॉय के बारे में भी हमें इतनी जानकारी काफ़ी है। साथ में आप देखेंगे ये जो है ये सिमिलैरिटी भी एस्टैब्लिश करते हैं। जो अनआइडेंटिफाइड seals थी मेसोपोटामिया में, वो जो एक कड़ी थी जो मिस कर रही थी कि मेसोपोटामिया की जो सील है वो कहाँ से आई, तो वो पता चल जाता है कि वो indus valley civilization से आई है। तो ये चीज़ भी इसी समय होती है। अब हमने सारी चीज़ों की बात कर ली, जो रिसेंट डेवलपमेंट्स हैं आर्कियोलॉजिकल सर्वे में हड़प्पा की, उसकी बात करें। मैंने आपको टाइमलाइन तो बता ही दी थी, फिर भी आप समझिए कि 1980 में क्या होता है, इंटरनेशनल इंटरेस्ट बढ़ता है। जर्मन्स, इटालियंस, अमेरिकन्स, अलग अलग लोग टीम लेके आते हैं अपनी और यहाँ पर एक्सकेवेशन चालू करते हैं। अलग अलग जगहों से लोग आएंगे और हड़प्पा और मोहनजोदाड़ो में एक्सकेवेशन करेंगे। नई नई साइंटिफिक टेक्निक्स का यूज़ किया जाएगा और जो भी क्ले है, स्टोन है, मेटल, प्लांट्स, एनिमल रिमेन्स, इनका माइन्यूटली एनालिसिस किया जाएगा। बहुत ही बारीकी से एनालिसिस किया जाता है और इन्हीं एनालिसिस की वजह से हमें और नई नई साइट्स देखने मिलती हैं। अभी भी नई नई साइट्स एक्सकेवेट करी जा रही हैं। अब कुछ प्रॉब्लम्स भी आती हैं जब आप मटेरियल एविडेंस इकट्ठा करने का प्रयास करते हैं, तो उनमें से एक बहुत ही महत्वपूर्ण प्रॉब्लम यह है कि जो बायोडिग्रेडेबल मटेरियल है, जैसे खाने की चीज़ें हैं, पहनने की चीज़ें हैं, तो ये पहले ही डिग्रेड हो जाती हैं, इतने लंबे समय तक तो वो बचेंगे नहीं, वो डिग्रेड एंड डिकम्पोज होकर ख़त्म हो जाएंगी। अब जो मेजर वेस्ट है उसको कभी-कभी रीयूज़ कर लिया जाता है या फिर रिसाइकल कर लिया जाता है लोगों के द्वारा। जैसे आपने देखा जो bricks है हड़प्पा की, उन सारी bricks को लोगों ने अपने घरों में लगा लिया। तो ऐसी स्थिति में बहुत मुश्किल हो जाता है मटेरियल एविडेंस इकट्ठा करना और ये बहुत ही बड़ा चैलेंज आर्कियोलॉजिस्ट फेस करते हैं।
साथ में आप देखें जो चीज़ों का मतलब आर्कियोलॉजिस्ट नहीं समझ पाते थे उनको वो सिंपली रिलीजियस प्रैक्टिस के चीज़ों को या फिर उनको हाईलाइट करके या मार्क कर देते थे कि ये शायद रिलीजियस प्रैक्टिसेस के लिए यूज़ की जाती होंगी। इस तरीके से वो उस चीज़ को अलग कर देते थे। इससे बात आती है कि आर्कियोलॉजिस्ट एविडेंस को कैसे डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, कैसे उसको क्लासीफाई करते हैं। तो क्लासीफाई करने के कुछ सामान्य तरीके होते हैं। जैसे ये देखेंगे कि जो रोज़मर्रा की चीज़ें हैं, प्रिंसिपल क्लासिफिकेशन कैसा होगा, एक होगा सिंपल जो स्टोन है, क्ले है, बोन, आइवरी, इन सबको ये क्लासीफाई कर देंगे। तो जो सिंपल रोज़ की चीज़ें हैं, सिंपल पर्पस की चीज़ें, उनको अलग क्लासीफाई करेंगे और जो ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड चीज़ें हैं उनको अलग से क्लासीफाई करेंगे। जैसे कि टूल्स हो गए या ऑर्नामेंट्स हो गए या फिर जो रिचुअल यूज़ के लिए यूज़ किया जाता था उसको अलग क्लासीफाई कर देंगे। इसके साथ में वो उसका जो शेप है, किस तरीके से उसको बनाया गया है और आज के समय वो किस चीज़ को रिजेंबल करता है, इससे भी स्टडी करते हैं और क्लासिफिकेशन में ये चीज़ भी उनको मदद करती है। साथ में आर्कियोलॉजिस्ट जो है वो इनडायरेक्ट एविडेंसेस को भी कैलकुलेट कलेक्ट करने का प्रयास करते हैं। जैसे अगर उनको ट्रेसेस ऑफ कॉटन मिल जाए, हड़प्पन साइट्स में बहुत जगह देखने मिला, तो उससे उनको समझ में आता है कि किस तरीके के कपड़-, कपड़े पहने जाते होंगे। और स्कल्पचर्स वगैरह पे भी अगर वो कपड़े दिख रहे हैं तो वो ऐसा समझते हैं कि शायद ये कपड़ा जो है वो कॉटन ही है। जैसे आप देखिए टेराकोटा फिगरीन मिला विमेन का, साथ में आप देखें उसमें ज्वेलरी दिखाई गई है, हेड ड्रेसेस दिखाई गई हैं, उससे समझ में आता है ये मदर गॉडेस की पिक्चर है या ये मदर गॉडेस को बनाया गया है। साथ में एक मैन का स्टैचू देखा गया जिसमें मैंने आपको बताया पोस्चर के बारे में कि किस तरीके से एक स्टैंडर्डाइज पोस्चर दिखाने का प्रयास किया है। एक हाथ जो है वो नी पे रखा गया होगा, इससे सीटिंग पोजीशन के बारे में पता चलता है। जिसमें मैंने प्रीस्ट की, जो आपका प्रीस्ट किंग है उसकी चर्चा की थी, कैसे उसको आइडेंटिफाई किया गया, ज्वेलरी पहनने का तरीका, कपड़े, वो सारी चीज़ें आइडेंटिफाई करी गई। दूसरे स्ट्रक्चर्स की बात कर लें तो जो ग्रेट बाथ है, फायर अल्टर है, कमंडलू है, शिवलिंग, स्वास्तिक, इन सारी चीज़ों से ये समझ में आता है कि एक टाइप का हिंदुइज्म प्रैक्टिस किया जाता होगा। इंडिकेशन है कि form of Hinduism was practised. अब ये जो रिलीजियस बिलीव्स हैं इनको रिकंस्ट्रक्ट करने का प्रयास किया जाता है। यहाँ पर seals को एग्जामिन किया जाएगा, प्लांट मोटिव्स को जो आपके नेचुरल वर्शिप की जाती होगी अगर, उसको स्टडी करने का प्रयास किया जाता है। एनिमल्स को स्टडी करते हैं, जैसे सील पे जो यूनिकॉर्न बना है उसको समझने का प्रयास करते हैं कि ये जो एनिमल है शायद ये वर्शिप किया जाता होगा इस एनिमल को, इसलिए इंपॉर्टेंट है किसी एक कॉम्पोजिट culture को फॉलो किया जाता होगा शायद harappan civilization में। इसके साथ में एक और सील जो बहुत इंपॉर्टेंट है जिसके बारे में मैंने आपको बताया भी था, पशुपतिनाथ जी की सील जो है, जिसको आप प्रोटो शिवा के नाम से भी जानते हैं, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है। और ऐसा कहते हैं हो सकता है कि अर्ली जो डेटीज हों, शुरुआती दौर के जो अर्ली फॉर्म हो डेटीज का, जो मेजर डेटीज का, वो चीज़ हिंदुइज्म में उस सील में डिपिक्ट करी गई है।
अब देखें इन्वेजन के कोई एविडेंस है क्या? indus valley civilization में ऐसा कहा जाता है कि एविडेंस है इन्वेजन के। तो एक लेन है, एक जगह है जिसको आप डेड मैन लेन के नाम से जानते हैं। ये एक सकरी सी गली है जिसमें आपको बहुत सारे खोपड़ी स्कल देखने मिल जाएंगी, हड्डियां पड़ी दिख जाएंगी थोरेक्स की। अब ये थोरेक्स क्या है ये समझिए, तो गले से नीचे का जो धड़ है आपका और एब्डोमेन से ऊपर का जो हिस्सा है उसको थोरेक्स कहते हैं, जिसमें आपका रिबकेज वगैरह आएगा। ये इलाका जो होता है इसको आप थोरेक्स कहते हैं। तो ये जो है ये थोरेक्स का इलाका है। ऐसे आपको हड्डियां देखने मिल जाती हैं। साथ में upper arms of an adult is also discovered. ये लगभग आप देखिए 4 फीट 2 इंच की गहराई में आपको ये सारी चीज़ें मिल जाती हैं। ये बॉडीज जो है वो बैक डायगोनली, मतलब अपनी पीठ के बल और डायगोनली पड़ी हुई हैं। ये सारी चीज़ें इतनी बारीक जानकारी की हमें ज़रूरत नहीं है, बस ये देखिए डेड मैन्स लेन कहा जाता है और कहते हैं कि हो सकता है शायद यहाँ पर इन्वेजन हुआ हो। लोग इसको ऋग्वैदिक काल से और आर्यन इन्वेजन से भी जोड़ने का प्रयास करते हैं। लेकिन सबसे गजब की बात यह है कि ये सारी चीज़ों में एक परेशानी है कि कहीं पर भी आप ये नहीं देखेंगे कि आर्मर्स मिले हों, कहीं पर एक्सटेंसिव बर्निंग नहीं देखने मिलती है कोई भी बॉडी जिसमें वॉरियर्स जो आर्मर पहनते हैं। आपने देखी होगी जोधा अकबर देखी, अगर आपने बाजीराव मस्तानी देखी तो उसमें आपने देखा होगा जब लड़ने जाते हैं तो एक आर्मर पहनते हैं, वो आर्मर भी आपको नहीं देखने मिलता। जो वेपन्स हैं वो भी आपको नहीं देखने मिलते हैं वॉर के। इतनी सारी चीज़ें मिस करी जाती हैं, इस वजह से ऐसा नहीं लगता कि इन्वेजन किया गया होगा। इसके साथ में आप देखिए डिफेंस का भी कोई सिस्टम नहीं समझ में आता है, क्योंकि जो फोर्टिफिकेशन था सिर्फ वो सिटाडेल में था और उसके बाद भी आपको ये सारे एविडेंस नहीं मिलते हैं, फाइनल डिफेंस के एविडेंस नहीं मिलते हैं। अब हम बात करें आर्कियोलॉजिकल साइट की। आर्कियोलॉजिकल साइट जो है वो कैसे तैयार होती है? सबसे पहले आप देखिए किसी भी चीज़ को प्रोड्यूस करा जाएगा, फिर उसको यूज़ करा जाएगा और फिर उसको फेंक दिया जाएगा, और इस तरीके से layer by layer archaeological site तैयार होती जाती है। आप देखें किसी भी लैंडस्केप को यूज़ किया जाएगा, उसको रीयूज़ किया जाएगा, उसमें बिल्डिंग बनाई जाएगी, फिर बिल्डिंग टूटेगी। इस तरीके से आप देखिए लेयर बाय लेयर डेवलप हो जाती है। इसके साथ में एक रियल एग्जाम्पल ले लीजिए। आपने कभी देखा होगा अगर आपके घर के सामने से रोड निकल रही है तो रोड पहले नीचे रहेगी, फिर एक और रोड उसके ऊपर जब बनाई जाएगी तो और ऊंची हो जाएगी रोड, फिर एक और रोड उसके ऊपर बना दी जाएगी और एक दिन आप देखेंगे कि रोड आपके मकान से भी ऊपर हो गई है। भले आपने मकान जब बनाया था तब रोड आपके मकान से 3 फुट नीचे थी, लेकिन धीरे धीरे आप देखेंगे कि रोड ऊपर आती जा रही है और आपका मकान नीचे जाता जा रहा है। तो इस तरीके से लेयर बाय लेयर ये चीज़ डेवलप हो जाती है और आर्कियोलॉजिस्ट इसी चीज़ को स्टडी करते हैं। साथ में ये, ये भी देखते हैं कि किस तरीके से अगर कोई चीज़ को छोड़ा जा रहा है, अबेंडनमेंट हो रहा है, एक सिटी है उसको छोड़ दिया जाए तो उसके ऊपर फिर विंड और वाटर अपनी एक्टिविटीज़ करेंगे, जिससे इरोजन्स होंगे, वो जो बिल्डिंग है, जो लैंडस्केप है, वो धीरे धीरे डिटेरिएट करने लगेगा।
और इन सारी चीज़ों को स्टडी किया जाता है। मान के चलिए किसी जगह पर लोग रह रहे हैं, ऑक्यूपेशन है किसी जगह पर, तो वहाँ पर आप देखेंगे कि जो लेयर्स हैं उसमें कलर चेंज देखने मिलेगा, टेक्सचर चेंज देखने मिलेगा और आर्टिफैक्ट्स जो उनके बर्तन हैं, टूल्स हैं, ये सारी चीज़ें देखने मिलती हैं। और अगर किसी जगह में कोई भी बस्ती नहीं है, डेजर्टेड जगह है, तो वहाँ पर स्टेराइल लेयर्स बनेगी और इनको भी आइडेंटिफाई करा जा सकता है क्योंकि कोई भी ट्रेसेस जो है वो एब्सेंट होंगे उसमें। यहाँ पर देखिए ये लेयर्स ऐसे फॉर्म करते हैं, पहले अगर पुरानी सिविलाइजेशन यहाँ पे, नई सिविलाइजेशन और ऊपर, इस तरीके से जो सबसे ऊपर है वो सबसे नई सिविलाइजेशन और सबसे नीचे वाली सिविलाइजेशन सबसे पुरानी। और एक एक करके जो लेयर्स को आप स्टडी करते हैं उस स्टडी को ही आप स्ट्रेटिग्राफी कर, कहते हैं। और अलग-अलग कल्चर्स को आपको, अलग-अलग पीरियड्स को आपको स्टडी करना है तो सीक्वेंस में आपको एक लेयर से दूसरी लेयर में बढ़ना होगा और ये गलती मार्शल से हो गई थी। मैंने आपसे बात की थी जिस सील की, प्रोटो शिवा, जिसको कहा जाता है कि हिंदुइज्म में हो सकता है जो शुरुआती दौर के जो भगवान थे वो ऐसे माना जाता है। तो ये प्रोटो शिवा की सील को आप ध्यान से देखिए और ऋग्वेद में कहीं ना कहीं ये मेंशन किया गया रुद्र जो भगवान है जिनको शिव, शिव से डिपेक्ट किया जाता है वो कहीं ना कहीं इस चीज़ से रिलेट करे जाते हैं। लेकिन आप देखिए जो शिव है, रुद्र है ऋग्वेद में, वो डिपिक्ट नहीं करे जाते हैं पशुपतिनाथ के तौर पे, ना योगी के तौर पे डिपिक्ट करे जाते हैं। खैर हमारे लिए सील इंपॉर्टेंट है, इसको देखें और इससे संबंधित जो एनिमल्स हैं इसके आसपास उनको थोड़ा सा आप ध्यान दे दें। लिंग आप जानते हैं लिंग क्या होता है, जो शिवलिंग है, ये लिंग क्या है, एक पॉलिश स्टोन है जिसको वर्शिप किया जाता है as Shiva, as a symbol of Shiva. साथ में जो शामन्स हैं उनके बारे में जान लीजिए, जो ऐसे मैन या विमेन जो मैजिकल पावर्स रखते हैं हील करने का, क्या आपको कोई बीमारी है वो आपके पास आएंगे और आपको वो हील कर देंगे। और दूसरे वर्ल्ड से भी ये कम्युनिकेट कर सकते हैं, they can communicate with other world. तो यहाँ पर हमारी चर्चा खत्म होती है। मानता हूँ काफ़ी लंबी चर्चा थी लेकिन बहुत ही महत्वपूर्ण चर्चा थी। यहाँ पर स्लाइड आपके सामने है, वीडियो को पॉज करें और इस सवाल का जवाब देने का प्रयास करें। काफ़ी आसान जवाब सवाल है ये। उम्मीद करता हूं आपने जवाब बनाया होगा। सवाल है, the director general of ASI often called the father of Indian archaeology was. इसका जवाब आप जानते हैं अलेक्जेंडर कनिंघम। दूसरा सवाल है, Harappan script was written from, ये भी आप जानते हैं कि ये राइट टू लेफ्ट लिखी जाती है। तीसरा है, for what purpose was great bath used in Harappa, ये मैंने आपको अलग से बताया था कि अलग से कोई जब रिचुअल होता था उसके लिए यूज किया जाता था। इसका आंसर सी फॉर कैट। तो यहाँ पर इस पिक्चर के साथ, जब ये मैच्योर harappan civilisation बन गई थी, इस पिक्चर के साथ मैं आपको छोड़ के जाता हूं। मिलते हैं आपसे थीम नंबर 2 की डिस्कशन में।